दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि यूपीएससी में आई हुई टेक्निकल ऑफिसर्स की फ्रेशर्स वैकेंसीज के बारे में, जहां पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो हैं फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो इसके रिगार्डिंग दोस्तों मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बात करूँगा। तो दोस्तों बन रहिए आप हमारे साथ। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो यूपीएससी में वैकेंसी निकल रखी है वो जो है उसमें अगर आप देखोगे तो बहुत सारी वैकेंसीज ऐसी हैं जहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है, लेकिन दोस्तों हमारा मेन जो फोकस रहता है वो फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए रहता है। तो हम जो है इसमें आई हुई फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसी है उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे तो एक पोस्ट है जिसका नाम है दोस्तों डाटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट। जी हाँ, डाटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट जिसकी नंबर ऑफ वैकेंसीज दोस्तों 116 है। यहाँ पे किसी पर कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे जो है फ्रेशर्स के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे बात करेंगे। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है यूपीएससी का नोटिफिकेशन जो आया हुआ है, जहां पे एक्सपीरियंस के साथ साथ फ्रेशर्स के कैंडिडेट भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो हमारा जो मेन फोकस है वो फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए है। तो यहाँ पे मैं दिखाऊंगा, जैसे कि आप एक बार नोट कर लीजिए। यहाँ पे देखोगे अगर आप दोस्तों तो यहाँ पे वन और टू लिखा रहेगा। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसीज मैं आपको यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ, ये अगर आप इस पीडीएफ को जो है डाउनलोड करना चाहते हैं, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बशर्ते दोस्तों आप जब इसको नीचे और स्क्रॉल डाउन करेंगे, जब आप ट्वेल्थ नंबर पे आएंगे दोस्तों, जैसे कि अभी जो है यहाँ पे देख सकते हैं मैं काफ़ी तेज़ी से जो है इसको भगा रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जो ट्वेल्थ नंबर वाली वैकेंसी है जिसमें डाटा असिस्टेंट के लिए वैकेंसी आई हुई है, जी हाँ ये ये देख लीजिए यहाँ पे ये वाली जो पोस्ट है इसमें जो है फ्रेशर कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल है। यहाँ पे डाटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट के लिए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है उसमें जो है वैकेंसी आ रखी है, जहाँ पे दोस्तों एससी कैटेगरी के लिए 20 सीट, जो एसटी वाले हैं उनके लिए 9 सीट, ओबीसी के लिए 22 और ईडब्ल्यूएस के लिए 13, जनरल्स के लिए 52 वैकेंसीज यहाँ पे रखी गई है। फिजिकल हैंडीकैप के लिए पाँच वैकेंसी यहाँ पे रखी गई है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है, तो यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो देखिए अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बी बी टेक के कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन रखा गया है B B tech in computer science, then दोस्तों कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के कैंडिडेट जो यहाँ पे एलिजिबल हैं। अगर इसके साथ दोस्तों अगर आपने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से बी बी टेक कर रखा है तो भी जो है आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों अगर आपने बीएससी से कर रखा है ये कंप्यूटर साइंस ब्रांच तो भी जो है आप फॉर्म के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। दोस्तों इसका जॉब लोकेशन जो है आपका न्यू दिल्ली में होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों और क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि ये फॉर्म देखिए कब से स्टार्ट हो रहा है। तो दोस्तों ये जो फॉर्म है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है दोस्तों वो जो है आपका 11 फरवरी 2021 रखी गई है। इससे पहले जो है फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं और 12 फरवरी 2021 से अपना जो फॉर्म आपने फिलअप किया उसका Online प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसकी लास्ट डेट भी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों कितना एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है यहाँ पे।
तो दोस्तों यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है पच्चीस रुपये का जो है एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। बाकी अगर आप S C S T candidate हैं या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो आपके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है यहाँ पे। बाकी दोस्तों अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जो है इस वेबसाइट पे जा सकते हैं क्विक टेक डॉट कॉम। इस वेबसाइट पर दोस्तों आपको बहुत ढेर सारी वैकेंसीज मिलेंगी जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती हैं। तो आप जो है ये वेबसाइट पे डेली विजिट कीजिए, आपको यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ प्राइवेट जॉब की वैकेंसीज का भी अपडेट मिलता है। तो आप जो है इस वीडियो को देखिए और ये लिंक का जो है मैं आपको मिल जाएगा, या फिर आप जो है इस वेबसाइट पर जाइए, वहाँ से आप जो है यूपीएससी सर्च कीजिए तो आपको जो है ये वैकेंसी मिलेगी। तो आप जो है वहाँ से अपलोड करके यहाँ पे देखोगे आप क्लिक here click करके आप जो है इसकी वैकेंसीज का डिटेल नोटिफिकेशन और बाकी जो चीज़ हैं वो जान सकते हो। तो दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना है। Thanks for watching and listening.